दोस्तों नमस्कार। 2020 में टोयोटा मोटर्स भारत में अपनी एक सस्ती एमपीवी को लॉन्च करेगा। टोयोटा की ये MPV Maruti Suzuki Ertiga और मारुति सुजुकी XL7 पर आधारित होने वाली है। ये एमपीवी भारत में 2020 के थर्ड क्वार्टर तक लॉन्च की जा सकती है। ये कुछ ऐसा ही होगा जैसा कि टोयोटा ने भारत में मारुति सुजुकी की बलेनो हैचबैक को टोयोटा ग्लैंजा के नाम से लॉन्च किया था। टोयोटा की इस आने वाली एमपीवी का नाम भारत में टोयोटा Ertiga या फिर Toyota XL7 हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि क्या फीचर्स आपको टोयोटा की इस आने वाली एमपीवी में देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों, टोयोटा की इस एमपीवी में सुजुकी का ही के फिफ्टीन बी सीरीज का 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलेगा, जो कि 105 bhp की पावर देगा और एक सौ अड़तीस न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करेगा। ये इंजन 5 स्पीड की मैनुअल और 4 स्पीड की ऑटोमेटिक गियरबॉक्स की ऑप्शन में ऑफर किया जाएगा। अगर आप इसका ऑटोमेटिक वेरिएंट खरीदते हैं तो इसमें आपको मिड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी की ऑप्शन भी देखने को मिलेगी। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो टोयोटा की XL7 में 1.4 लीटर का डीजल इंजन भी मिल सकता है और ये इंजन भी मैनुअल के साथ साथ ऑटोमेटिक की गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर की जाएगा। टोयोटा की ये एमपीवी फ्रंट व्हील ड्राइव की ऑप्शन में आएगी और इसकी माइलेज पेट्रोल इंजन की ऑप्शन में एक अनुमान के अनुसार 17 किलोमीटर से लेके 18 किलोमीटर के करीब होने की उम्मीद है। अब अगर एक्सटीरियर की बात करें तो टोयोटा की इस एमपीवी की एक्सटीरियर लुक काफ़ी हद तक Toyota Ertiga और XL7 जैसी होने वाली है, जिसमें कि एक्सटीरियर में टोयोटा की बैजिंग के साथ front grille, projector headlamps, LED day time running lights, LED tail lights, roof rails, shark fin antenna, R seventeen inch के अलॉय व्हील्स की option, O R V M B turn indicators जैसे शानदार फीचर इसके एक्सटीरियर में आपको मिलेंगे। अगर डायमेंशंस की बात करें तो टोयोटा की इस एमपीवी के exterior dimension Suzuki XL7 जैसे ही होने वाले हैं। टोयोटा की इस आने वाली एमपीवी के इंटीरियर में 7 इंच का smart play studio infotainment display, soft touch dashboard, 3 row seating layout जो कि 6 सीटर और 7 सीटर की ऑप्शन होगी, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, टोयोटा की बैजिंग के साथ 3 स्पोक वाला मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील जो कि टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल होगा, keyless entry, push start stop button, large door pockets, bottle and cup holder, ambient lighting mode, semi digital instrumental cluster, 6 speaker का प्रीमियम ऑडियो सिस्टम, मोनोटोन और ड्यूल टोन कलर की ऑप्शन इंटीरियर में जैसे शानदार फीचर इसके इंटीरियर में आपको मिलेंगे। दोस्तों अब अगर सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी के सभी जरूरी फीचर आपको टोयोटा की इस एमपीवी में देखने को मिलेंगे, जिसमें कि hill start assistant, dual front airbags with side curtain airbags, corner stability control, reverse parking camera with parking assistant, ISOFIX child lock, speed alert system, speed sensing auto door lock, central locking, anti theft alarm system, high strength steel body, electronic brake, front disc brakes जैसे शानदार सेफ्टी फीचर टोयोटा की इस एमपीवी में देखने को मिलेंगे। दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि टोयोटा की ये एमपीवी भारत में 2020 के थर्ड क्वार्टर में लॉन्च की जा सकती है।
और ये मारुति की आर्टिगा और मारुति की एक्सएल सिक्स पर आधारित होने वाली है। इसकी कीमत एक अनुमान के अनुसार नौ लाख रुपए से शुरू हो सकती है, जबकि टॉप वेरिएंट की कीमत बारह लाख रुपए तक जाने की उम्मीद है। दोस्तों, इस एमपीवी का नाम क्या होगा, इस बात की टोयोटा की तरफ़ से अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है। पर आप हमें बताएँ कि आपको टोयोटा की ये आने वाली एमपीवी कैसी लगी। धन्यवाद।